पर्यावरण से जुड़े हुए कुछ अपेक्षित प्रश्न। पिछली श्रृंखला में हमने देखा कि किस तरीके से पर्यावरण में प्रोजेक्ट लॉयन, प्रोजेक्ट टाइगर की हमने बात की, एनवायरनमेंट, इको सेंसिटिव जोन्स, जो सम्मेद शिखरजी पर्वत क्षेत्र है जो कि पार्श्वनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आता है, उससे जुड़ी हुई चीज़ों पर हमने बात की। अगली चीज़ जो आज हम कर रहे हैं वो है five G forest reforms. Five G forest reforms के तहत हमने बोला है कि बैम्बू कल्टिवेशन, जो कि पहले जो है एक पेड़ माना जाता था, उसे अब ग्रास माना जाएगा और बैम्बू कटिंग और बैम्बू से जुड़ी हुई या बांस से जुड़ी हुई सभी प्रोडक्ट्स मार्केट में लाए जा सकते हैं। ये एक बहुत मेजर डेवलपमेंट है। दूसरा, जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होंगे, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को ऑनलाइन परमिट के थ्रू ट्रेड किया जा सकता है। जी I S की सहायता से परिवेश पोर्टल पे एक interactive single window interactive forest establishment किया जाएगा। ई ग्रीन वॉच पोर्टल बनाया जाएगा। ई ग्रीन वॉच पोर्टल जो है एक एडवांस टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है जिसके तहत हम ऑटोमेशन और मैनेजमेंट कर सकते हैं। और फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा वन अग्नि वन अग्नि जियो पोर्टल बनाया जाएगा। ये वन अग्नि जियो पोर्टल जो है ये फॉरेस्ट फायर या ऐसी कोई भी घटना होती है तो उसकी हमें तुरंत जानकारी देने में सक्षम है। अगला है national mission on strategic knowledge for climate change. दो हज़ार बाईस में ये एक विजन लाया गया है जिसके तहत दो हज़ार सत्तर तक हम नेट ज़ीरो का टारगेट रखते हैं और इसमें हम कैपेसिटी बिल्डिंग और क्लाइमेट साइंस की बात करते हैं। तो किस तरीके से तेरह अलग अलग क्लाइमेट चेंज सेंटर्स बनाए गए हैं, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा में, और ये सभी के सभी एक नॉलेज बेस प्रोवाइड करेंगे कि क्लाइमेट चेंज से जुड़ी हुई घटनाएं किस तरीके से बढ़ रही हैं, क्या एफर्ट किए जा सकते हैं उसके मिटिगेशन के लिए। एनवायरनमेंट एजुकेशन, अवेयरनेस और ट्रेनिंग एक सेंट्रल स्कीम है जो ministry of education, ministry of environment और फॉरेस्ट के तहत रिलीज़ की गई है और जिसका मोटिव ये है कि एनवायरमेंटल अवेयरनेस किस तरीके से बढ़ाई जाए, किस तरीके से नेशनल ग्रीन कॉर्प्स को लाया जाए और नेचर नर्चर कैंपिंग जो है इसके अलग अलग विभिन्न प्रोग्राम्स आयोजित किए जाएं। तो बहुत सारे इको क्लब्स की स्थापना हुई है, लगभग एक लाख से ज़्यादा इको क्लब्स की स्थापना की गई है जो इससे जुड़े हुए हैं। अगला है technology assessment cell. National clean air programme के जो है टेक्नोलॉजी असेसमेंट सेल्स बनाए गए हैं के द्वारा टेक्नोलॉजी असेसमेंट सेल बनाया गया है जो कि पोल्यूशन या प्रदूषण को किस तरीके से रोका जाए, कैसे कंट्रोल किया जाए, क्या प्रिवेंशन गाइडलाइंस होनी चाहिए, उन सब के बारे में चर्चा करवाता है। और इसमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स जुड़े हैं जो कि आई I T Madras Roorkee से हैं, ऑटोमोटिव रिसर्च सेंटर्स से हैं, एनर्जी रिसर्च टेरी से हैं, ऑल इंडिया मेडिकल साइंस से हैं, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से जुड़े हुए हैं। C O P twenty seven और क्लाइमेट जस्टिस एक और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके इस साल की प्रीलिम्स परीक्षा के लिए। यूनिसेफ ने क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस एग्रीमेंट और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इन सब की जो बात की थी और जो सबसे इम्पॉर्टेंट था वो था पेरिस एग्रीमेंट, जिसमें कहा था कि प्री इंडस्ट्रियल लेवल में दो डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हम टेम्परेचर राइज नहीं होने देंगे। बहुत सारे मेंबर्स जो G seventy seven plus countries हैं उसमें China, Brazil, South Africa, India, इन सब को मिला जुला के एक बेसिक नाम दिया गया है, जिसमें ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इंडिया और चाइना, ये चार मुख्य देश हैं जिनका एक कोलैबोरेशन रहेगा। और इंडिया ने एक्सप्लिसिटली ये कहा है कि उसका एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन रहेगा जो कि क्लाइमेट जस्टिस के ऊपर वर्क करेगा और किस तरीके से क्लाइमेट फाइनेंसिंग, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और कैपेसिटी बिल्डिंग करी जा सकती है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो हमने पर्यावरण के दूसरे अध्याय में, दूसरे चरण में सीखी। इस श्रृंखला के तीसरे चरण में हम और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स लेके आएंगे। तब तक के लिए नीचे दिए गए लिंक पे आप questions practice कर सकते हैं।